दोस्तों यार काफ़ी दिन से मैंने MCN के बारे में आपको काफ़ी वीडियोस में बताया है कि आपको MCN किस तरह से ज्वाइन करना है, आपको किस तरह से ज्वाइन करना है मल्टी चैनल नेटवर्क यानी MCN. उसके साथ एक कंपनी और है दोस्तों, आपको उससे अपना अकाउंट वेरीफाई कराना होता है जिसका नाम है दोस्तों Freedom. Freedom के बारे में मैंने आपको काफ़ी वीडियोस में बताया है उसकी डिटेल को, लेकिन आप लोगों की काफ़ी डिमांड की वजह से मेरे पास इतने कमेंट्स आए हैं, भर भर के कमेंट्स आए हैं कि सर आपने हमें ये नहीं बताया कि आपको कंट्री प्रॉक्सी सेटिंग किस तरह से करनी है, मतलब आपको अपनी जो वीडियोस है कौन सी कंट्री में ब्लॉक करनी है, कौन कौन सी कंट्री में दिखानी है। तो कम्प्लीटली मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको अपनी वीडियोस को कौन कौन सी कंट्री में दिखानी है और कौन कौन सी कंट्री में ब्लॉक रखनी है। दोस्तों वो इसलिए मैंने आपको बताया था कि यदि आप कहीं का कोई डेटा अपने YouTube चैनल से डाउनलोड करते हो या कहीं से भी लेकर आते हो, मतलब उसको डाउनलोड करते हो रीयूज़ कंटेंट को, और दोस्तों आपको री अपलोड करना है अपने YouTube चैनल पर और आपको वो वीडियोस उस कंट्री में नहीं पब्लिश करनी है जिस कंट्री की वो वीडियो है, और दोस्तों उस कंट्री को ब्लॉक करके आप अदरवाइज अदर कंट्री में उनको शो कर सकते हैं। तो दोस्तों कंप्लीटली मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको अपनी वीडियोज़ को किस तरह से ब्लॉक करना है कंट्री के हिसाब से और किस तरह से शो करना है अपनी उन वीडियोज़ को अदर कंट्री में। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर और वहां पर जाकर मैं आपको दिखाता हूं कि आपको अपनी वीडियोस कंट्री के हिसाब से किस तरह से ब्लॉक करनी है।
सो गाइस सब कुछ समझाने के लिए आ गया हूँ मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहाँ पर मैं आपको जाकर दिखाऊंगा कि आपको अपनी वीडियोस को, कोई भी वीडियोस को, अपनी किसी भी ऐसी वीडियोस को जिसको आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप कंट्री वाइज के हिसाब से यहाँ पे ब्लॉक कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको जाकर दिखा देता हूँ अपने वीडियो मैनेजर में। यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने वीडियो मैनेजर में। उससे पहले आपका जो चैनल है दोस्तों देखिए यहाँ पर Freedom डैशबोर्ड पर मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। Freedom से, Freedom अकाउंट से आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज होना चाहिए। और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ वीडियोज़ में। वीडियोज़ में जाने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर इस ऑप्शन में एडिट के बिल्कुल ठीक बगल में यहाँ पर आपको करना है क्लिक। इसको क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जाना है ब्लॉक बाय कंट्री ऑप्शन पे। ब्लॉक बाय कंट्री ऑप्शन पे जाकर आपको कर देना है यहाँ से क्लिक। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर सभी तरह की कंट्रीज़ यहाँ पर शो हो गई हैं। और दोस्तों यहाँ पर स्टार्टिंग में देखिए ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है अलाउ ब्लॉक्स और रीसेट। यहाँ से आप इसको कंट्री के हिसाब से ब्लॉक करके रीसेट भी कर सकते हैं वापस से। और इसके अलावा अगर आपको यहाँ पर ब्लॉक करनी है किसी भी कंट्री को तो यहाँ से आप कंट्री को सेलेक्ट कीजिए और सेलेक्ट करने के बाद कर दीजिए यहाँ से नॉर्मली ब्लॉक। ब्लॉक करने के बाद दोस्तों आपकी वो वीडियो उस कंट्री में शो नहीं होगी जिस जिस कंट्री को आपने सेलेक्ट किया हुआ है और आपने यहाँ पर उसको हाइड करके रखा है। तो यही है कंट्रीज़ ब्लॉकिंग को लेकर फुल सेटिंग।
सो गाइस कंप्लीटली मैंने आपको इस video में दिखा दिया है, बता दिया है कि आपको किस तरह से अपनी वीडियोस को कंट्री के हिसाब से शो करनी है और कंट्री के हिसाब से ब्लॉक करनी है। कंप्लीटली उम्मीद है मुझे कि आपको समझ में आ गया होगा। और दोस्तों अगर आपको इसी तरह की वीडियोस देखनी है, टेक्नोलॉजिकल वीडियोस देखनी है रोज़ाना, तो आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को प्लीज़ लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा इसी तरह की वीडियोज़ लेकर आता रहूँगा। तब तक के लिए इतना ही, take care and good bye.